तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज आपके लिए Green Chemistry से अगला टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है environmental factor. शॉर्ट में इसको e factor भी बोलते हैं। तो आइए जानते हैं environmental factor के बारे में। First general metric for green chemistry was given by Roger A Selden to show effectiveness और sustainability of the process. बच्चों, Green Chemistry में सेल्डन ने सबसे पहले किसी भी प्रोसेस, किसी भी रिएक्शन की इफेक्टिवनेस या फिर सस्टेनेबिलिटी को मेजर करने का एक मेथड दिया, एक मात्रक दिया। आइए जानते हैं कैसे। E factor is the ratio of total mass of all waste products formed per kg of the desirable product obtained. बच्चों, किसी भी प्रोसेस या रिएक्शन का जो e factor होता है वो एक रेशियो होता है जिसमें आप किसी भी रिएक्शन के अंदर बनने वाले वेस्ट प्रोडक्ट के मास को अगर आप डिवाइड कर देते हैं डिजायरेबल प्रोडक्ट के मास से, तो आपको मिल जाता है e factor वैल्यू। तो बच्चों, ये आ गया हमारा e factor का फॉर्मूला जिसमें हम लोगों को डिवाइड करना होता है वेस्ट प्रोडक्ट के मास को डिजायरेबल प्रोडक्ट के मास से। क्लियर हुआ आपको? और your E factor process is better to sustain. बच्चों ध्यान रखिएगा, कोई भी ऐसा प्रोसेस जिसमें e factor की लोअर वैल्यू आती है वो प्रोसेस आपका अच्छा माना जाता है, बेहतर माना जाता है, याद रखिएगा। The ideal E factor is zero. बच्चों, Green Chemistry के हिसाब से अगर किसी रिएक्शन में, किसी मेथड में आपकी e factor वैल्यू जीरो आ जाती है तो ये आइडियल होता है as per green chemistry principle. It reinforces to green chemistry principle of minimising the waste. तो याद होगा आपने Green Chemistry के जो ट्वेल्व, बारह प्रिंसिपल किए थे उसमें से एक प्रिंसिपल था हमारा मिनिमाइजिंग द वेस्ट, यानी वेस्ट बनना कम करना। तो अगर किसी प्रोसेस में वेस्ट कम बनेगा तो आइडियल फैक्टर कम आएगी बच्चों, और अगर बिल्कुल नहीं बनेगा तो जीरो आएगी। तो आप मुझे बताइए कि क्या वो प्रोसेस अच्छा होगा जिसमें वेस्ट कम बने या बिल्कुल ना बने? समझ रहे हैं ना आप? तो हमारा e factor वैल्यू इसी बात पे जोर देता है, Green Chemistry को बिल्कुल फॉलो करता है, और जिस प्रोसेस के अंदर वेस्ट कम बनेगा उसका e factor कम या जीरो आएगा, और जितना कम होगा उस प्रोसेस में उतना ही दम होगा। समझ में आ रहा है जी? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Lowest E factor value obtained in petroleum sector while higher E factor in pharmaceutical industries. बच्चों यहाँ पे आपको एक टेबल दिखाई दे रही होगी, उस टेबल को अगर आप फॉलो करेंगे तो उसमें डिफरेंट इंडस्ट्रीज की आपको e factor वैल्यू दिखाई दे रही है। ध्यान से देखिए, यहाँ पे सबसे लोअर वैल्यू, सबसे कम e factor वैल्यू जो है वो पेट्रोलियम के लिए है, और सबसे ज्यादा हायर वैल्यू किसकी है जी? फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। हाँ, वही जहां दवाइयां बनती हैं। क्लियर है? तो आपने अभी जाना था।
कि जितनी कम वैल्यू e factor की होगी वो प्रोसेस, वो मेथड, वो इंडस्ट्री, वो तरीका सबसे अच्छा होगा। तो सर मैं क्या यहाँ पे ऐसा बोल सकता हूँ कि पेट्रोलियम इंडस्ट्री जो है वो एनवायरनमेंट के हिसाब से सेफर है क्योंकि उसके अंदर वेस्ट कम बनता है, इसीलिए उसकी e factor वैल्यू कम है। सही कह रहे हैं जी आप। तो सर क्या मैं ये भी कह सकता हूं कि सबसे जो खतरनाक एनवायरनमेंट के लिए जो डेंजरस, जो हैजर्डस प्रोसेस हैं वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के होते हैं? तो यहां भी आप सही कह रहे हैं सर। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो है उसके अंदर वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं ज्यादा, और ज्यादा बनने से e factor वैल्यू भी हो जाती है ज्यादा, और e factor वैल्यू अगर ज्यादा होगी तो वो एनवायरनमेंट के हिसाब से प्रोसेस, वो इंडस्ट्री सेफ नहीं है। लेकिन फिर भी हम लोग दवाई खाना तो नहीं छोड़ सकते हैं ना जी। तो आजकल फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए Green Chemistry जो गाइडलाइंस हैं वो फॉलो करना कंपलसरी हो रहा है। बच्चों इंडिया के अंदर Green Chemistry को उतना सीरियसली नहीं लिया जाता है, लेकिन यूरोपियन कंट्रीज में या डेवलप्ड कंट्रीज में ऐसा नहीं है। वहां पर Green Chemistry को स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है और जो कंपनी इनको फॉलो नहीं करती है उन कंपनी को बैन या ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाता है। तो फ्यूचर हमारा Green Chemistry ही है, इसलिए आपको इस चीज को समझाने पे जोर दिया जा रहा है। समझ लो बच्चों, काम आने वाली चीज है। हम्म, चलिए लेते हैं बच्चों limitation of E factor. E factor की कमियां। It's about the safeness of the process but not about the degree of environment risk of wastage. बच्चों जो हमारा e factor है ये केवल ये बताता है कि कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी मेथड, कोई भी प्रोसेस कितना सेफर है, लेकिन ये नहीं बताता कि वो हमारे एनवायरमेंट को कितना नुकसान पहुंचा सकता है। उस प्रोसेस में बनने वाले जो वेस्ट हैं वो हमारे एनवायरनमेंट को कितना डैमेज कर रहे हैं, तो ये नहीं बता पाता है। बस ये बताता है कि वो सेफ है या नहीं। क्लियर हुआ आपको? तो बच्चों आज हमने जाना environment factor ई के बारे में। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा।